Hello everyone, welcome back to my channel. So अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे से होंगे। तो यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं ये है fauqania Maths का लास्ट पार्ट, ठीक है। इसके बाद Mathematics का दूसरा पार्ट नहीं आएगा। इसमें मैं आप लोगों को सब्जेक्टिव क्वेश्चन कराने वाली हूँ। सब्जेक्टिव का लास्ट पार्ट है। इसमें मैं आप लोगों को उम, कम से कम बीस पच्चीस क्वेश्चन तो ज़रूरी कराऊंगी, उससे ज़्यादा भी हो सकते हैं। लेकिन उससे पहले आप लोगों को वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना है, ठीक है। तो चलिए वीडियो को मैं शुरू करती हूँ। तो इस वीडियो में आप लोगों को सबसे पहले ट्रायंगल्स का सब्जेक्टिव क्वेश्चन कराने वाली हूँ, ठीक है। ट्रायंगल्स में जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो मैं कराऊंगी। उससे पहले ऊपर का I think मैं दूसरे वीडियो में कराई थी या नहीं, थोड़ा सा ध्यान नहीं है मुझे, ठीक है। तो ऊपर आप लोग जितने भी क्वेश्चन देख रहे हो सात से आठ क्वेश्चन जो कि आप लोग का एपी से लिया गया है, क्लियर। ये आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, वीडियो को पॉज करके सारा क्वेश्चन ज़रूर प्रैक्टिस कीजिएगा, ठीक है। मुझे याद नहीं है कि मैं ये पिछले वीडियो में कराई थी कि नहीं, इसी वजह से मैं इस वीडियो में आप लोगों को ये सारे क्वेश्चन दिखा दी हूँ। तो चलिए अब मैं आप लोग को ट्रायंगल्स के सारे क्वेश्चन जल्दी से करा देती हूँ। तो यहाँ पे आप लोग देखिए सवाल वन, सवाल वन क्या कह रहा है, अगर किसी ट्रायंगल्स के एक ज़िले के मुतवाज़ी कोई ख़त खींचा जाए, ठीक है, तो वह बाकी दो अज़ला को मुख्तलिफ नुक्तों पर क़ता करता है और वह दो अज़ला एक ही निस्बत में मुनक़सिम होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग को प्रूफ करना है, यानी कि सबूत लिखा हुआ है ना, यानी प्रूफ करना है आप सभी को। प्रूफ क्या करना है, तो यहाँ पे आप लोग को प्रूफ करना है। इसमें आप लोग क्वेश्चन पढ़े ना, जैसे अगर किसी ट्रायंगल के एक ज़िले के मुतवाज़ी कोई ख़त खींचा जाए, ठीक है, तो वह बाकी दो अज़ला को मुख्तलिफ़ नुक्ते पर क़ता करता है, ठीक है, और वह दो अज़ला एक ही निस्बत में मुनक़सिम होते हैं। तो जो भी यहाँ पे कह रहा है आप लोगों को यहाँ पे सब कुछ लिख देना है। यहाँ पे आप लोगों को छोटा सा ट्रायंगल का फ़ोटो भी बना देना है और उसको प्रूफ कर देना है, क्लियर। कुछ इस तरीके से आप लोग कर देंगे, समझ गए आप लोग। अब यहाँ पे आप लोग देखिए सवाल टू जो कि ट्रायंगल्स चैप्टर से लिए गए हैं। मंदरजा ज़ैल शक्ल में D E parallel B C है, तो ए डी और ई सी की लंबाइयाँ मालूम कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ट्रायंगल की फ़ोटो भी है और यहाँ पे कह रहा है D E parallel B C है और ए डी और ई सी की लंबाई मालूम करना है। तो यहाँ पे आप लोग मालूम करेंगे कुछ इस तरीके से, नीचे आप सभी देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप लोग मालूम कर लेंगे, क्लियर। अब देखिए सवाल थ्री क्या कह रहा है आप, तो यहाँ पे देखिए क्वेश्चन एफ और ई बातरतीब मसलत पी क्यू आर के अज़ला पी आर और पी क्यू, यानी कि पी क्यू और पी आर पर दो नुक्ते हैं। मंदरजा ज़ैल हर एक हालात हालत के लिए बयान कीजिए कि E F parallel Q R होगा। तो किस तरीके से होगा, यहाँ पे आप सभी देखिए, इसमें आप लोग को नंबर वन पे ये दिया हुआ है क्वेश्चन और नंबर टू पे दिया हुआ है, दोनों को आप लोगों को अलग अलग से एक्सप्लेन करना है, यानी कि बनाना है आप सभी को। तो सबसे पहले आप लोग यहाँ पे ट्रायंगल की फ़ोटो बना लेंगे, ठीक है, यानी फिगर बना लेंगे। Then आप लोग वहाँ पे ए पी कहाँ पे लिखना है, ए कहाँ पे लिखना है, ए तो है ही नहीं, पी कहाँ लिखना है, क्यू आर, ये सब आप लोग खुद से यहाँ पे देख सकते हैं। ई एफ आप लोग एक साइड लिखोगे और उसी के पैरेलल होना चाहिए क्यू आर, ये आप लोग फिगर बना लेंगे कुछ इससे आइडिया लेकर। उसके बाद आप लोग ये दोनों क्वेश्चन बनाएंगे कुछ इस तरीके से नीचे, ठीक है, यहाँ पे आप लोग देख लीजिए, नीचे आप लोग इस तरीके से बना लेंगे। क्लियर। अब यहाँ पे आप लोग देखिए सवाल फोर क्या कह रहा है। तो सवाल फोर कह रहा है दर्ज ज़ैल शक्ल में अगर L M parallel C B, ठीक है, L M parallel C B है और L N parallel C D है, तो साबित कीजिए कि यहाँ पे आप लोग देखिए A M upon A B is equal to A N upon A D होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग को साबित करना है, प्रूफ करना है। तो यहाँ पे आप लोग को सबसे पहले फिगर I think दिया भी रहेगा, नहीं दिया रहेगा तो आप लोग खुद से बना लेंगे और उसके बाद आप लोग यहाँ पे साबित करेंगे, प्रूफ कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग कुछ इस तरीके से कर दोगे। अब यहाँ पे देखिए सवाल फाइव, सारे क्वेश्चन आप लोगों को ट्रायंगल से है, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वही मैं यहाँ पर ली हूँ। अगर P Q parallel R S है, ठीक है, तो यहाँ पे आप लोगों को इसमें आप सभी देख सकते हैं नीचे प्रूफ भी किया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग देखिए अगर P Q parallel R S है, यहाँ पे देखिए पी क्यू और ये है आर एस, ठीक है, दोनों एक दूसरे से पैरेलल है कि नहीं, यहाँ पे आप लोग देख लीजिए, ठीक है। उसके बाद देखिए तो साबित कीजिए, यहाँ पे देखिए triangle P O Q, hmm, triangle P O Q बना हुआ है। फिर यहाँ पे देखिए ट्रायंगल एस ओ आर, तो ये भी यहाँ पे बना हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोगों को प्रूफ करना है कि ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट है कि नहीं, तो यहाँ पे आप लोग कुछ इस तरीके से प्रूफ कर देंगे, क्लियर। फिर यहाँ पे आप लोग देखिए क्वेश्चन फाइव से डायरेक्ट क्वेश्चन इलेवन, तो ये आप लोग का बीच का फालतू क्वेश्चन था इसलिए मैं वहाँ पर नहीं ली हूँ, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिए, ठीक है। अब यहाँ पे आप लोग क्वेश्चन देखिए, उसके बाद आप लोग उसको हल कीजिएगा, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है तो ये मैं आप लोग को दे दी हूँ यहाँ पे। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन और नेक्स्ट चैप्टर है कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, तो इससे भी सवाल एग्जाम में पूछे जाते हैं, काफ़ी इजी चैप्टर है, ये भी आप लोग का इम्पोर्टेंट है एग्जाम के नज़रिए से देखा जाए तो। तो यहाँ पे आप लोग देखिए क्वेश्चन किस तरीके से पूछे गए हैं कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री के। तो यहाँ पे आप लोग देखिए, तो यहाँ पे क्वेश्चन है दो नकात के दरमियान फासला दरियाफ्त करने का फार्मूला क्या होगा, ठीक है। X one Y one X two Y two, यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है to find the distance between two points X one Y one X two Y two, ठीक है। किस तरीके से यहाँ पे देखिए सारा कुछ दिया हुआ है।
देखिए ये वाई एक्सिस है, ये एक्स एक्सिस है, बीच का ये ओरिजिन है यानी कि ओ दिया हुआ भी है, ठीक है। उसके बाद आप लोग यहाँ पर देखिए इसी में दिया हुआ है ग्राफ के एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस पर दो नुकात क्यू और पी के दरमियान फासला क्या होगा, ठीक है। तो क्यू और पी कहाँ है, तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं क्यू और पी ये रहा, ठीक है। तो इन दोनों का फासला आप लोगों को बताना है। तो यहाँ पे आप सभी देखिए कुछ इस तरीके से आप सभी बता सकते हैं, ठीक है। पाइथागोरस थ्योरम के अकॉर्डिंग यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, इस तरीके से आप लोग बना सकते हैं। क्लियर। अब देखिए सवाल टू उसी में है, मतलब कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का ही सवाल है। अगर नुक्ता P यानी कि टू माइनस थ्री एक नंबर दे दिया गया है और नुक्ता Q ten Y, ठीक है, के दरमियानी फासला टेन यूनिट हो तो y की कदर मालूम कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे एक नंबर दे दिया गया है और कह रहा है कि y की कदर मालूम करनी है। तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं, ये भी आप लोगों को पाइथागोरस थ्योरम के अकॉर्डिंग बनाना होगा। तो ये आप लोगों को याद होना काफ़ी ज़रूरी है, जब तक याद नहीं रहेगा आप लोग कोई भी क्वेश्चन आंसर नहीं बना सकते हैं, ठीक है। देखिए इस तरह से आप लोग को बनाना है और आखिरी में आंसर भी यहाँ पे आ गया है जवाब, ठीक है। अब देखिए सवाल थ्री, सारे का सारा क्वेश्चन कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का, इसमें मुझे कुछ बताना इंपॉर्टेंट नहीं लग रहा है, ठीक है। आप लोग ये सारा क्वेश्चन देख लीजिए और प्रैक्टिस कर लीजिए, ठीक है। ये क्वेश्चन है आप सभी का और ये आंसर है कुछ इस तरीके का। फिर यहाँ पे देखिए क्वेश्चन फोर, इसमें मैं आप लोगों को क्या ही समझाऊँ, सब एक ही तरीके का क्वेश्चन है, एक दो आप लोग समझ गए बस समझ लीजिए। क्वेश्चन फाइव भी यहाँ पे देख लीजिए। फिर यहाँ पे आप लोग देखिए क्वेश्चन सिक्स, यार कितना चैप्टर है। फिर यहाँ पे आप लोग देखो क्वेश्चन सेवन, यहाँ पे सवाल सेवन भी है। फिर यहाँ पे एक दो क्वेश्चन और होना चाहिए। हाँ यहाँ पे देखिए सवाल एट, ये I think आखिरी क्वेश्चन है इस चैप्टर का, बिल्कुल। तो ये आप लोगों का कोऑर्डिनेट चैप्टर से एट क्वेश्चन मैं ली थी, सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ज़रूर आप लोग ट्राई कीजिए, यानी कि प्रैक्टिस कीजिए, कोई भी क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है। फिर यहाँ पे देखिए ट्रिग्नोमेट्री से भी कुछ सवाल हैं, तो ये आप लोगों का काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इससे काफ़ी सवाल पूछे जाते हैं एग्जाम में। तो यहाँ पे आप लोग देखिए ट्रिग्नोमेट्री, आप लोग क्वेश्चन करने से पहले कुछ कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ आप लोग को जानना ज़रूरी है, जो कि यहाँ पे पहले दे दिया गया है, ठीक है। परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर क्या होता है, बेस क्या होता है, ये सब आप लोग को जानना ज़रूरी है। उसके बाद सबसे अहम चीज़ आप लोग को ये मालूम होना ज़रूरी है, ठीक है। साइन, कॉस, टेन, कॉट, ये सब क्या होता है, ठीक है, किस तरीके से बनाते हो आप लोग, ये सारा कुछ आप लोग को मालूम होना ज़रूरी है। तो ये आप लोग याद कर लेंगे, याद भी होगा I think, ठीक है। चलिए अब इसके बाद जब आप लोग याद कर लोगे उसके बाद आप लोगों को क्वेश्चन बनाना है, याद नहीं रहेगा क्वेश्चन एक भी सॉल्व नहीं होगा, तो याद करना आप लोगों को ज़रूरी है, इस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। क्लियर। अब यहाँ पे क्वेश्चन देखिए आप सभी, तो सवाल वन कह रहा है tan A is equal to four upon three, tan A दे दिया गया है, इतना दिया हुआ है, ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ भी है। Tan A is equal to four upon three दिया हुआ है। ज़वाया ए की बाकी ट्रिग्नोमेट्रिक नस्बतें मालूम कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग को मालूम करनी है, तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं नीचे सारा कुछ सॉल्व करके दिया हुआ है, क्लियर। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इस चैप्टर का important question triangle A B C में यहाँ पे देखिए angle B is equal to ninety degree है। उसके बाद यहाँ पे देखिए A B is equal to twenty four centimetre है और B C is equal to seven centimetre हो तो मालूम कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग को मालूम करना है, तो इस तरीके से आप लोग कर सकते हैं, ठीक है। जैसे ये क्वेश्चन हो गया, उसके बाद यहाँ पे देखिए साइन ए कॉस ए, तो सबसे पहला सवाल ये पूछ रहा है, फिर सवाल टू में देखिए उसी में साइन सी और कॉस सी, ये आप लोग को निकालना है। इस तरीके से निकालोगे तो नीचे आप लोग देखिए किस तरीके से निकाला गया, इस तरीके से आप लोग निकाल लेंगे, क्लियर। अब यहाँ पे देखिए सवाल थ्री, सवाल थ्री इसमें क्या कह रहा है, तो सवाल थ्री कह रहा है cot A is equal to eight, ठीक है, कॉट ए एट है, एट पर पंद्रह दिया हुआ है, तो साइन ए और सेक ए मालूम कीजिए, ठीक है। तो मालूम आप लोग किस तरीके से करेंगे, नीचे देख के मालूम आप लोग कर लीजिए। अब यहाँ पे देखिए सवाल फोर, तो सवाल फोर कह रहा है sec theta is equal to thirteen upon twelve, sec theta इतना दिया हुआ है, बाकी तमाम ट्रिग्नोमेट्रिक नस्बतें मालूम कीजिए। तो मालूम आप लोग कहाँ से करना है, तो मालूम आप लोग को नीचे से करना है, यहाँ पे मैं मालूम नहीं करा रही हूँ आप सभी को, ठीक है। चलिए अब देखिए सवाल फाइव, सवाल फाइव भी आप लोग को वही साइन कॉट, यहाँ पे कॉट, हाँ कॉट दिया हुआ है, यहाँ पे भी आप लोग को मालूम ही करना है, इसकी कदर मालूम करनी है, तो ये आप लोग सॉल्व करेंगे तभी आप लोग का आंसर निकलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग हल कर लीजिए। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगर ट्रायंगल पी क्यू आर में एंगल क्यू 90 डिग्री है, ठीक है, तो P Q is equal to twenty centimetre और P R is equal to thirty centimetre हो तो tan P minus cot R की कदर मालूम कीजिए। तो आप लोग को कदर कहाँ से मालूम करना है, तो नीचे से करना है, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे आप लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सवाल सेवन, सवाल सेवन क्या कह रहा है, ट्रायंगल ए सी बी में एंगल सी 90 डिग्री है, ए बी इतना है, बी सी इतना सेंटीमीटर है और ए बी सी इतना थीटा है, यानी कि थीटा सिर्फ हो, तो साबित कीजिए कि यहाँ पे देखिए ये होगा। तो यहाँ पे आप लोग को साबित करना है कुछ इस तरीके से, A C is equal to A B square minus B C, यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं, यहाँ पे पूरा सॉल्व करके लिखा हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं नेक्स्ट चैप्टर आ गया है और नेक्स्ट चैप्टर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गया है। ऊपर आप लोग का ट्रिग्नोमेट्री का जितना क्वेश्चन था इंपॉर्टेंट वो सारा कुछ मैं करा चुकी हूँ। अब नीचे यहाँ पे आप लोग देखिए हाइट एंड डिस्टेंस, जिसे ऊंचाई और दूरी कहा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग देखिए इससे जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते थे, मतलब एग्जाम में आ सकते थे, वो सारा यहाँ पे मैं दे दी हूँ। तो यहाँ पे आप लोग देखिए सवाल वन क्या कह रहा है और इसका जवाब यानी कि सॉल्यूशन भी नीचे दिए हुए हैं। तो यहाँ पे आप लोग देखिए क्वेश्चन वन क्या कह रहा है, एक मीनार इंतसाबी तौर पर ग्राउंड पर खड़ा है, ठीक है। ग्राउंड पर किसी नुक्ता से मीनार की पाया, ठीक है, मीनार का जो पाया होता है, पाया की दूरी पंद्रह मीटर है, ठीक है। फिर यहाँ पे देखिए मीनार की चोटी का डिस्टेंस सिक्सटी डिग्री है, ठीक है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। मीनार की ऊंचाई मालूम कीजिए, ठीक है। तो ये एग्ज़ाम में आ सकता है क्योंकि ये जो है क्वेश्चन पूछा जाता है, इम्पॉर्टेंट है, तो ये आप लोग याद भी कर लीजिएगा तो चलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग देखिए नीचे कुछ इस तरीके से आप सभी को सॉल्व करना है ये क्वेश्चन, समझ रहे हो आप लोग। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए इसी का है, जो कि आप लोग का कौन सा चैप्टर है, ये height and distance, height and distance का ही ये क्वेश्चन है। कुछ इसी तरीके का क्वेश्चन है जो कि आप लोग का सवाल वन में था। वैसे देखिए यहाँ पे लिखा हुआ भी है, ज़मीन पर एक नुक्ता पी से दस मीटर ऊंचाई ऊंची एक इमारत का ज़वाया इर्तिफ़ा यानी कि तीस डिग्री है। इमारत की छत पर झंडे का एक पोल लगाया गया है। झंडे के पोल के ऊपर सरे का नुक्ता पी से ज़वाया इतना है, ठीक है, पैंतालीस डिग्री है। झंडे के पोल की ऊंचाई और इमारत का नुक्ता पी से फासला मालूम कीजिए, ठीक है। तो इसी तरीके का क्वेश्चन आप लोग को यहाँ पे हाइट एंड डिस्टेंस में देखने को मिलेगा। सेम ही क्वेश्चन यहाँ पे भी आप लोग को देखने को मिलेगा। सवाल थ्री भी उसी तरीके का क्वेश्चन है, बस नंबर चेंज कर दिया गया है। वहाँ पे आप लोग को मीनार की जगह टावर लिख देगा, या फिर इसमें क्या लिखा हुआ था, तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं इसमें था, जैसे ऊपर वाले क्वेश्चन में था ग्राउंड, वहीं पे आप लोगों को कहीं कुछ कुछ सिर्फ नाम चेंज कर देगा, नंबर नाम और नंबर चेंज कर देगा, क्वेश्चन का जो पैटर्न होगा, तरीका होगा, वही चीज़ रहेगा, समझ रहे हो आप लोग। चलिए अब यहाँ पे देखिए सर्कल्स का क्वेश्चन, हाइट एंड डिस्टेंस का कोई ख़ास क्वेश्चन नहीं था, इसलिए वही तीन आप लोग प्रैक्टिस कर लीजिए, तो आप लोग का जो भी हाइट एंड डिस्टेंस का सवाल आएगा तो आप लोग का बन जाएगा, ठीक है। सर्कल से देखिए कुछ क्वेश्चन यहाँ पे मैं ली हूँ, ठीक है। जैसे यहाँ पे देखिए सर्कल्स को उर्दू में दायरे कहते हैं, ठीक है, लिखा हुआ भी है। तो यहाँ पे तो आप लोगों को सबसे पहले डेफिनेशन याद होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। तो यहाँ पे सवाल पढ़िए, किसी दायरे यानी कि किसी सर्कल्स में मुंदरजा ज़ैल ख़त की क्या हैसियत है, उनकी तारीफ़ कीजिए। यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं कत्र जिसे डायमीटर कहा जाता है, ठीक है। उसके यहाँ पे देखिए नस्फ कत्र जिसे रेडियस कहा जाता है। इसी तरीके से यहाँ पे दो चार और दे दिया गया है। इसका आप लोगों को डेफिनेशन लिखना एक तरीके से कह सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग देखिए डायमीटर क्या होता है, यहाँ से यहाँ तक पढ़िए समझिए। फिर नीचे आप लोग देखिए रेडियस क्या होता है, टेंजेंट क्या होता है, सेकेंट क्या होता है, सेगमेंट क्या होता है, ये सारा कुछ आप लोग को मालूम होना ज़रूरी है। इसमें से एक आध सवाल तो आ ही जाएगा, एक आध नहीं एक दो आ जाएगा, समझ लो आप लोग। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए इसी में का, तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं उर्दू में भी दिया हुआ है, इंग्लिश में भी दिया हुआ है, मैं इंग्लिश प्रेफर करूँगी, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए the tangent at any point of a circle is perpendicular to the radius through the point of contact, ठीक है। तो आप लोग को यहाँ पे मैं उर्दू में भी बता ही देती हूँ। साबित कीजिए दायरे का निस्फ कतर उसके ममास के नुक्ता ममास पर अमूद होता है, ठीक है। तो यहाँ पे काफ़ी हाई लेवल वाला उर्दू था, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग को सॉल्व करना है कुछ इस तरीके से। यहाँ पे आप लोग देखिए नीचे सॉल्यूशन वॉल्यूशन सब दिए हुए हैं, आप लोग यहाँ से कर लेंगे, क्लियर। फिर यहाँ पे आप लोग देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इसी तरीके का आप लोग को यहाँ पे जितना क्वेश्चन देखने को मिलेगा हर एक क्वेश्चन इसी तरीके का रहेगा, ठीक है। पाँच छः सवाल था, ये सारा क्वेश्चन आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिए। फाइव सिक्स सारा क्वेश्चन आप लोग को प्रैक्टिस करना है, दो तीन बार आप लोग प्रैक्टिस ज़रूर कीजिएगा। और Maths का क्वेश्चन किस तरीके से आप लोग सॉल्व कर सकते हैं, इसमें कुछ टिप्स ट्रिक्स लगने वाले हैं, इसके मैं अलग से वीडियो बना दूंगी। तो उम्मीद करती हूँ आप लोगों को समझ में आया होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर भी ज़रूर कीजिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा वीडियो कैसे लगी। फिर मिलूंगी दूसरे वीडियो में।